तो क्वेश्चन हमारा ये है, a shopkeeper sells at nine percent loss, had he sold it rupees seven fifty more then he would gain seven percent, find the initial cost price. तो इस तरह के क्वेश्चन में आपको इनिशियल कॉस्ट प्राइस हंड्रेड मान लेना है, और जब आपने इसे हंड्रेड मान लिया तो क्वेश्चन के में कह रहा है shopkeeper sells at nine percent loss, अगर उसे नाइन परसेंट लॉस होगा तो वो कॉस्ट प्राइस से नौ रुपये कम होगा। मान लीजिए हंड्रेड रुपये तो नौ रुपये कम होगा, तो नौ रुपये कम करने के बाद यहाँ आया नाइन्टी वन। और दूसरे पार्ट में कर, कह रहा है he sold it rupees seven fifty more then he would gain seven, seven percent. तो अब देखिए इसको आप गेन करा दीजिए सेवन परसेंट का, तो सेवन परसेंट का आपने गेन कराया तो इसे एक सौ सात मिलेगा। और अब क्वेश्चन को समझिए, इसमें कह रहा है seven fifty more then he would gain seven percent. तो क्वेश्चन में कहने का इसका मतलब ये है, अगर आप नाइन्टी वन और एक सौ सात में अंतर देखें तो ये कह रहा है अगर वो नाइन्टी वन के बजाय एक सौ सात में बेचता है तो वो सात सौ पचास रुपये और गेन करता है। तो इन दोनों के अंतर में वो सात सौ पचास रुपये और गेन करता है, सेवन फिफ्टी मोर पाता है। यहाँ पे जितना भी वो पा रहा था और यहाँ जो पा रहा है तो इन दोनों के बीच का अंतर सात सौ पचास है। और हमारे यूनिटरी मेथड में इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना आ रहा है, एक सौ सात में से अगर नाइन्टी वन माइनस कर देंगे तो यह सोलह यूनिट, तो आपका सोलह यूनिट हो जा रहा है सात सौ पचास के बराबर। तो एक यूनिट आपका हो जाएगा सात सौ पचास डिवाइडेड बाई सोलह के बराबर। अब देखिए एक यूनिट अगर सात सौ पचास बाई सोलह है तो सौ यूनिट कितनी होगी। मैं सौ यूनिट इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि सौ यूनिट हमने माना था इनिशियल कॉस्ट प्राइस। आप चाहें तो हर क्वेश्चन में इनिशियल कॉस्ट प्राइस सौ मान के कर सकते हैं, क्वेश्चन बहुत आसानी से सॉल्व हो जाएगा। अब इनिशियल कॉस्ट प्राइस सौ यूनिट है तो सौ और एक यूनिट का इतना वैल्यू है तो सेवन फिफ्टी डिवाइडेड बाई सिक्सटीन कर देंगे। जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो आएगा four six eight seven point five zero rupees. Okay friends, video देखने के लिए थैंक्स।